हेलो व्यूवर एक बार फिर आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल एस्टार व्लॉग में आज हम बात करने वाले हैं दा कलर्स ऑफ ब्लू यामहा आरवन फाइफ के बारे में काफी खूबसूरत बाइक है अपने सेग्मेंट की 155cc एंजिन के सेग्मेंट की सबसे टॉप एंड क्लास बाइक मानी जाती है और यह तो यंग्स्टर की पसंद है आप तो सब जानते ही है साइट प्रोफाइल कुछ इस तरह है तो आज की इस वीडियो में हम आरवन फाइफ के बारे में ही बात करेंगे यह मॉडल 2022 की है 2022 मॉडल है यह 155cc एंजिन सेग्मेंट में यह अपन एवरिटिंग में यह सबसे टॉप में आती है काफी खूबसूरा साइट प्रोफाइल है फ्रंट से भी काफी जो है पिछले बार से इसे नया लुक प्रोवाइड देने की कोशिश की गई है या महा के तरफ से प्रोजेक्टर हैड लेंप के साथ तो चलिए हम शुरू करते है सबसे पहले इसके एंजन के बारे में तो चलिए बात करते हैं इसके एंजन के बारे में 155 CC का लिक्विट कूल एंजन फोर वैल के साथ फ्यूल इंजेक्शन टेक्नोलोजी और एक यहां पर और मैंशन है वी वी वे वरियेबल वैल एक्वेशन कंपनी का क्लेम है कि 7400 आ consumers अगे का फ्रेंट को डिस्क जुह है 282mm कर और पीछे का जो डिस्क है 220mm का डिस्क गृ स्टौंग दिया गे है ताकि आपको जो है ुन्स्टेंट के सामने आजा चालक तो उन्संट करते हैं काफी सामने से कर पाएं काफी सामने से खूब सूर्त लगती है यह काः बात करें इसके suspension की तो front side जो है upside down suspension दिया गया है और rear side monoshock absorber यह आपको काफी control में रखता है जब आप जो है corner लेते हैं जब आप बाइक को lean करते हैं तो control को काफी हद तक जो है stable रखता है center of gravity को आपका bonds नहीं करने देता है इसके बाद पीछे 140 mm का tire प्रोवाइड किया जाता है काफी wide tire है road पे आपका presence जो है बहुत हद तक stable बनाया रखने में मदद करती है यह next हम बात करेंगे यहाँ पर आप जैसा देख पा रहे हैं यहाँ पर quick shifter दिया गया है gear के लिए उसके बाद side stand है इसमें भी switch है जब तक आप इसे उपर निकरते हैं तब तक engine ignition नहीं होगा उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं motorcycle यहाँ motorcycle connect का यहाँ पर बैजिंग किया गया है अब अपने phone को Bluetooth से आप स्पाइक से connect कर सकते हैं बाकी जैसे ही आप यहाँ पर इसे on करते हैं instrument cluster को यहाँ पर फोन के लिए आप एक छोटा सा लोगो देख सकते हैं फोन SMS के लिए एंडिकेटर का यहाँ लोगो है बात करें इसके instrument cluster की तो यहाँ पर गेर इंडिकेशन है यह आपका RPM मीटर यह आपका speedometer है यहाँ पर आपका drip है जो की operate किया जाएगा यहाँ से यहाँ से देख पा रहे हैं आप यह स्विच यहां आलेज भी शो करेगा आपको average यहां पर शो कर रहा है तू पॉट जीरो की average speed 26 traction control on है यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ के PCS on यहाँ पर शो कर रहा traction control यहाँ पर on है अब हम आपको गाड़ी के engine स्टार्ट करके सुना दूँ यहाँ पर हजार स्विच भी दिया हुआ है dedicated हजार स्विच है चारू इंडिकेटर एक साथ start है तो हम कुछ बात करते हैं इसके लुक के बारे में काफी सुन्दर यहाँ लुक प्रोवाइट की गई है यहाँ प्रोजेक्टर headlamp दिया गया है उसके साथ side में DRL दिया गया काफी अच्छी aerodynamic जो है इसके लुक प्रोवाइट की गई है आप अगर चाहें तो इससे चेंज करा सकते हैं यह विंचल काफी ऊपर तक है aerodynamic function को जो है बहुत ही खुबसूरती से पूरा करने में यह इसका model जो है बहुत ही मददगार होता है काफी खुबसूरत side profile यह था overall review r15 v4 के बारे में the colors of blue यामहा उमीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आए अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को like करिए मेरे चैनल को subscribe करिए आपके subscription से थोड़ा सा मुझे positive wave मिलेगा तो मैं चाहूंगा कि आप चैनल को subscribe करे और मुझे कम से कम support करे इसे तरह कि वीडियो में आपके लिए always जो है लाता रहूंगा उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए फिर next वीडियो में आपसे मिलेंगे दूसरे बाइक के बारे में बात करते हूँ और अपने suggestion को भी मुझे pin करिए comment करिए मुझको बताईए कि मैंन नेक्स वीडियो में टड़ा बाइए